दोस्तों भाजपा की विडम्बना देखिए बड़ी शर्म की बात है अफसोस की बात है कि अपने आपको किस तरीके से एक्सपोस कर रही है भाजपा सरकार भाजपा सरकार यूपी के मंत्री मंडल में एक ऐसे निता थे एक मंत्री थे जो अभी रिसेंटली उन्होंने रिजाइन करके सपा को जोईन करने की बात करी थी नाम है उनका स्वामी परसाद मौर्या स्वामी परसाद मौर्या का कहानी ये है कि इन्होंने 2014 में कुछ ऐसे ही भड़काओ भाशन उन्होंने दिया था और वो भाजपा में शामिल होकर लगतार छे सालों तक छे सालों तक उन्होंने सत्ता की मलाई खाई थी सत्ता की मलाई खाने के बात से जब उनको लगा कि अब ये नईया डूब रही है तो जाहिर से प्याद आपको भी पता है कि जब नाव डूपते हैं तो वहां सबसे पहले चुहे कूद के भागते हैं तो इनको भी लगा भाजपा को कि ये हमारा चुभा कहीं दूसरे नाव में जाकर ना बैट जाए इसलिए इस पर करवाई करने चाहिए तो ये आज की खबर है दोस्तों ये खबर ये है कि स्वामी परसाद मौरय की गिरिफतारी का वारंट जारी हुआ है धार्मिक भाउना सत्ता बदलते हैं वैसे ही उनके उपर में करवाई शुरू हो जाती है यही वो शक्त हैं जिनको आपने देखा होगा रिसेंटली कि मंत्री मंडल छोड़कर इस्तिफा देकर भाजपा को ये कहना चाह रहे हैं भाजपा के लोग कि अगर आप मेरे साथ रहोगे तो भले है यही बहुत ही खतरनाक है इस लोगों इस चीज़ को समझने क्या हो शक्ता है और आम जंता को समझने क्या हो शक्ता है दोस्तों क्योंकि आप लोगों को बेकूब बनाय जाता है मुझे इस नेता से भी कोई हमदर्दी नहीं है क्योंकि ये नेता आज है यहाँ और कल किसी और पार्टी में चला जाएंगे इनका कामी यही है कि अगर ये आज किसी एक जगा में मंत्री है और इन्हों ने ही एक बहुत ही गलत सलत बात भी बोली थी जब सीए नर्सी और बहुत सारी चीजों पर प्रोटेश चला था प्लस मुस्लिम के शादी पर भी उन्होंने कुछ उल्टे सीदे बयान दिये थे लेकिन ये नेता है इनका कामी है यही उल्टे सीदे बयान देना मुझे ये समझ में नहीं आता है कि जो सत्ता में बैठी हुई सरकार है वो क्यों खामोश होती है किसी अपराधी पर करवाई नहीं करना चाहती है क्यों आकिर इसके पीछे क्य क्या मकसद है खेर तो ये ऐच की खबर है और भाजबा कैसे खुद को एक्सपोस कर रही है वो आप समझ गए कि बीजे पी एक अड़ा बन चुका है जहां पर अपराध ही शरन लेते हैं जाते हैं वाशिंग मशीन में धुल जाते हैं और फिर जब उनको लगता है कि अब ये स खेमा बदलते हैं और सत्ता का मलाइक खाने के लिए कूद बढ़ते हैं आप जागरुक रहिए आम जंता जागरुक रहिए तब ही देश बदलेगा अधरवाइस हम सब बोलते रहेंगे कोई फैदा नहीं है धन्यवाद